हेलो दोस्तों, punjabi fashion designer में आपको बहुत बहुत स्वागत है और मैं आपका दोस्त sukhi singh तीन साल के बाद मैं आपके सामने रूबरू हुआ हूं। और आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि पैंट का नापी लेकर पैंट की कटिंग हमें किस तरीके से करनी है। तो उसके लिए हमने अपने भाई साहब को बुलाया है। तो ये हमारे भाई साहब हैं जिनका सुपर फास्ट बुटीक बोलकर एक चैनल है यूट्यूब में। अगर आपने वो चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो उसे भी आप सब्सक्राइब कर लें और साथ में घंटे को ज़रूर दबाइएगा दोस्तों। और ये काफ़ी वहाँ पर अच्छे अच्छे वीडियो अपलोड करते हैं। तो इन्हीं का नाप लेकर हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से हमें पैंट की नापी लेनी है और उसके बाद में हम उसकी कटिंग किस तरीके से करेंगे वो भी आपको बताएंगे। तो चलिए पहले नापी लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, हमने भाई साहब को यहाँ पर खड़ा कर दिया है नापी लेने के लिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पैंट की पॉकेट में जो भी सामान है उसे आप निकलवा दें और बेल्ट को खुलवा दें। तो ये सब चीज़ें निकलने के बाद में हमें नापी लेने में काफ़ी आसानी रहती है। तो ये हमारा बेल्ट भी निकल गया है और यहाँ से पॉकेट से मोबाइल वगैरह सब हमने निकलवा लिया है। तो सबसे पहले हम लंबाई लेंगे। तो लंबाई को हम यहाँ पर इस जगह में पकड़ेंगे जहाँ से हमारी कमर है और इसे हम ज़मीन तक लेकर जाएंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ तक हमें ज़मीन तक लेकर जानी है। तो ये हमारी आ रही है उनचालीस इंच। अब हम कमर का नाप लेंगे। तो कमर का नाप हमें किस तरीके से लेना दोस्तों, इस तरीके से हम कमर का नाप लेंगे। इस तरीके से आपको देख लेना है कि शर्ट या कोई भी चीज़ें अंदर में इसे इस तरीके से आप निकाल लें। इस तरीके से हम कमर का नाप लेंगे। तो कमर हमारी आ रही है इकतीस इंची। अब हम हिप का नाप लेंगे। तो ये हमारी हिप है, तो इसकी जो गोलाई रहती है इसी को हम हिप बोलते हैं। तो हिप का नाप हमें इस तरीके से लेना है। तो इंची टेप को हमें इस तरीके से पकड़ना है और दो उंगली हमें अंदर की तरफ रखनी है। तो ये हमारी हिप आ रही है छत्तीस इंची। अब हम आसन का नाप लेंगे। तो आसन का नाप हमें किस तरीके से लेना है दोस्तों, तो पहले हम इंची टेप को इस तरीके से लेंगे और पीछे की तरफ हम आपको दिखा देते हैं कि यहाँ पर हमें पीछे की तरफ इस तरीके से इंची टेप को रखना है और यहाँ पर गोलाई में लेकर जाना है। तो एक बार आप घूमें सर। तो इस तरीके से हमें पीछे की तरफ पकड़ा है और यहाँ पर लाकर हम इसे मिलाएंगे। तो देखिए दोस्तों, ये आसन आप अगर किसी का ढीला रहता है, किसी का टाइट रहता है, तो आप कस्टमर से सही तरीके से पूछ लें कि आसन आपका टाइट तो नहीं हो रहा है या ढीला तो नहीं हो रहा है। आप अच्छी तरीके से पूछ करिए, आसन का ही नाप लें। तो ये हमारा आसन आ रहा है तेईस इंची। अब हम थाई का नाप लेंगे। तो थाई का नाप हमें फिटिंग पैंट में किस तरीके से लेना है आप अच्छी तरीके से समझें। तो पहले हम इंची टेप को इस तरीके से फिटिंग नाप लेंगे और उसके बाद में हमें कस्टमर के हिसाब से देखना है कि कस्टमर हमारी कितनी लूज पहन सकता है। कोई एक इंची लूज में भी पहन लेता है, कोई डेढ़ इंची लूज पहनता है, कोई दो इंची लूज पहनता है। तो आप कस्टमर के हिसाब से ही लूज दें। तो यहाँ हमारी फिटिंग नापी आ रही है बीस इंची, तो हम एक इंची लूज देकर थाई का नाप लेंगे। अगर कोई कस्टमर इससे ढीला पहनता है तो ढीला नाप लें। इस तरीके से हमें थाई का नाप लेना है। अब हम मोहरी का नाप लेंगे। तो मोहरी का नाप हमें किस तरीके से लेना है दोस्तों, अगर कस्टमर ने जो मोहरी पहनी है वो अगर सही है तो उसी को नाप ले, यानी तो कस्टमर के हिसाब से मोहरी का नाप ले ले जिस तरीके से कस्टमर पहनना चाहता है। तो इस तरीके से हमें मोहरी का नाप लेना। तो दोस्तों हम यहाँ पर पैंट की जो मोहरी का नाप रखेंगे वो रखेंगे चौदह इंची। तो दोस्तों ये हमारी पैंट के नापी हो गया। अब इसी नापी के अकॉर्डिंग हम इसकी कटिंग करेंगे। तो चलिए काटते हैं। दोस्तों पैंट की कटिंग करने से पहले हम आप बता देते हैं कि कपड़े को हमने इस तरीके से उल्टे की तरफ बिछा लिया है और इधर हमारा कपड़े का खुला वाला हिस्सा है और उधर हमने बंद वाला हिस्सा रखा है। अब हम आपको स्केल के बारे में बताते हैं कि कटिंग करने समय हमें दो स्केल की ज़रूरत पड़ेगी। एक हमारा सीधा स्केल हो गया और एक हमारी सेप पट्टी हो गई। तो इसी की मदद से हम कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले हम ऊपर की तरफ एक सीधा मार्क लगाएंगे। तो ये मार्क हमारा लग गया है। अब हम आपको बता देते हैं कि लंबाई हमारी है उनचालीस इंची। तो ऊपर में हम इंची टेप को इस मार्क के पास में एक इंची छोड़कर रखेंगे, क्योंकि हमारा डेढ़ इंची का बेल्ट रहेगा ऊपर में, तो एक इंची। तो उनचालीस इंची में यहाँ पर मार्क लगाएंगे और ढाई इंची हम नीचे की मार्जिन देंगे मोहरी की। तो दोस्तों लंबाई का हमारा मार्क लग गया है और इंची टेप को हमें घसकाना नहीं है, इसी तरीके से रखे रहना है। अब हम आसन का मार्क लगाएंगे। तो आसन हमारा है तेईस इंची, तो तेईस इंची का हम यहाँ पर आधा लेंगे जो कि हमारा साढ़े ग्यारह इंची आएगा और साढ़े ग्यारह इंची में हम ढाई इंची कम करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा नौ इंची। तो नौ इंची में यहाँ पर हम मार्क लगाएंगे। तो इसी तरीके से हम आसन का हिसाब निकालते हैं दोस्तों। अब हम घुटने का मार्क लगाएंगे। तो हम आपको बता देते हैं कि हमारी लंबाई है उनचालीस इंची, तो उनचालीस इंची का हम यहाँ पर आधा करेंगे और उसमें हम प्लस एक इंची जोड़ेंगे। तो उनचालीस इंची का आधा हमारा होगा साढ़े उन्नीस इंची और उसमें हम एक इंची प्लस जोड़ देंगे तो ये हमारा हो जाएगा साढ़े बीस इंची। तो साढ़े बीस इंची में हम घुटने का मार्क लगाएंगे। अब सभी मार्क को हम सीधा करेंगे। तो इस तरीके से हमने सभी मार्क को सीधा कर लिया है। अब ये जो हमारा आसन का मार्क है इससे हम दो इंची नीचे एक मार्क और लगाएंगे।
तो दोस्तों ये मार्क हमने दो इंची का इसलिए लगाया है क्योंकि यहाँ पर हमारी थाई तैयार होगी और ऊपर के मार्क में हमारी हिप को तैयार करना है ताकि ये ऊपर में हमारी हिप फिटिंग सही से आ सके। अब हम एक किनारे में एक मार्क और लगाएंगे। तो ये हमारा हिप का यहाँ पर हम नापेंगे। तो हिप हमारी है छत्तीस इंची, तो छत्तीस इंची का हम यहाँ पर चौथाई लेंगे जो कि हमारा हो रहा है नौ इंची। तो नौ इंची में यहाँ पर मार्क लगाना है और पौन इंची हम मार्जिन देंगे दबने के लिए। अब हम यहाँ से यही पौन इंची से हम डेढ़ इंची आगे और बढ़ेंगे। ये हमारा आसन की गोलाई का मार्क होगा। अब हम इस मार्क से इस मार्क तक आएंगे तो ये हमारा आ रहा है सवा ग्यारह इंची। तो इसका मिडिल का मार्क लगाएंगे तो ये हमारा आ जाएगा साढ़े पाँच से एक पॉइंट ज़्यादा। अब हम इस मार्क से यहाँ तक का नापेंगे तो ये हमारा आ रहा है साढ़े दस इंची। तो ऊपर में भी हम साढ़े दस इंची में मार्क लगाना है और इसे हम सीधा करेंगे और यहाँ पर हम आसन की गोलाई देंगे। अब हम सेप पट्टी को लेंगे और इस जगह में बैठाएंगे और यहाँ पर मार्क लगाएंगे। अब हम आपको बता देते हैं कि हमारी कमर है इकतीस इंची, तो इकतीस इंची का हम यहाँ पर चौथाई लेंगे। तो इस ये जो हमने जो सेप पट्टी से जो मार्क लगाया है यहाँ से हम हाफ इंची छोड़कर कमर का चौथाई नापेंगे। तो कमर इकतीस इंची है तो इसका इकतीस इंची का चौथाई हमारा होगा पौने आठ इंची और इसमें हम हाफ इंची की मार्जिन देंगे, ये हमारा हो जाएगा सवा आठ इंची। तो सवा आठ इंची में यहाँ पर मार्क लगाएंगे। अब हम सेप पट्टी से इसे भी सीधा करेंगे। तो इस तरीके से हम सेप पट्टी को बैठाना है। तो देखिए दोस्तों इस तरीके से सेप पट्टी को आप गुलाई में बैठाएं। कमर हमारी इकतीस इंची है। तो अब यहाँ पर हम पॉकेट का मार्क लगाएंगे। तो ऊपर से हम ढाई इंची में मार्क लगाएंगे और पॉकेट की जो लंबाई का जो मार्क लगाएंगे वो लगाएंगे सात इंची में। अब इसे हम सीधा करेंगे। अब ये जो हमारा मिडिल का मार्क है, अब इस मार्क से हम इस किनारे तक नापेंगे। तो ये हमारा आ रहा है सवा छः इंची। तो नीचे में भी हम सवा छः इंची में मार्क लगाना है। यहाँ पर भी हम सवा छः इंची में मार्क लगाएंगे और इसे हम सीधा स्केल की मदद से खींच देंगे। अब हम थाई का मार्क लगाएंगे। तो थाई हमारी है इक्कीस इंची। तो इक्कीस इंची का हम यहाँ पर आधा लेंगे जो कि हमारा होगा साढ़े दस इंची। तो साढ़े दस इंची को भी हम आधा करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा सवा पाँच इंची। तो इस मार्क से हम सवा पाँच इंची इधर मार्क लगाएंगे इस जगह में और सवा पाँच इंची हम इस जगह में मार्क लगाएंगे।
अब हम नीचे की मोहरी का मार्क लगा देते हैं। तो मोहरी हमारी है चौदह इंची, तो चौदह इंची का हम यहाँ पर आधा लेंगे जो कि हमारा होगा सात इंची। तो सात इंची का भी हम यहाँ पर आधा लेंगे जो कि हमारा होगा साढ़े तीन इंची। तो साढ़े तीन इंची में हम इस मार्क से यहाँ तक का नापेंगे और साढ़े तीन इंची हम इधर नापेंगे। तो ये दोनों मिलाकर हमारा हो जाएगा सात इंची। तो हमारी मोहरी है चौदह इंची। अब इस मार्क को इस मार्क से मिलाएंगे और इस मार्क को इस मार्क से मिलाएंगे। तो इसमें हम इंची टेप का सहारा लेंगे इस तरीके से और यहाँ से हम हाफ इंची अंदर की तरफ मार्क लगाएंगे। इधर भी हम इसी तरीके से मिलाएंगे और हाफ इंची हम अंदर की तरफ मार्क लगाएंगे। अब सभी पॉइंट को, जितने भी हमारे मार्क के पॉइंट है, सभी को हम मिलाएंगे। तो हम सेप पट्टी लेंगे, इसे हम इस तरीके से पहले इस मार्क को मिलाएंगे और इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिला दे सेप पट्टी से ही। आपको ध्यान देना दोस्तों, सेप पट्टी को हम किस तरीके से बैठा रहे हैं, इस तरीके से ये हमारी सेप पट्टी बैठ रही है। इधर जिस तरीके से हम इधर सेप पट्टी को बैठा रहे हैं उसी तरीके से हमें इस तरफ भी सेप पट्टी को बैठाना है। तो देखिए दोस्तों, पहले इस तरीके से मार्क लगाएंगे। तो एक ये सेप पट्टी को हमने इस तरह बैठाया है, तो ये सेप पट्टी को हम घुमा देंगे और इधर हम इस तरीके से बैठाएंगे। तो इधर हम पहले पॉइंट को मिलाएंगे, ये पॉइंट को ये पॉइंट से मिलाएंगे और इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिलाएंगे। अब हम सीधे स्केल को लेंगे और इसे हम इस तरीके से मिलाएंगे। और मोहरी के पास में हल्का सा हम इसे क्रॉस करेंगे। इधर भी मिला दें, इधर भी हम क्रॉस कर दें हल्की सी। तो दोस्तों ये हमारे पैंट के सामने पल्ले का मार्क लग गया है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो इस मार्क से हमने इसकी कटिंग करनी है, अंदर वाले ये मार्क से नहीं करनी है। तो दोस्तों ये हमारा सामने का पल्ला कट गया है। अब इसी को बैठाकर हम पीछे के पल्ले की कटिंग करेंगे। इसे हम इस तरीके से पलटेंगे। तो देखिए दोस्तों, इसे हमने इस तरीके से पलटना है। ये जो हमारा गोलाई वाला हिस्सा है इसे हम नीचे की तरफ रखेंगे। अब हम सामने पल्ले को लेंगे और इसे हम इस तरीके से बिछाएंगे। तो इस तरीके से हमने इसे बिछा लिया है। अब हम आपको बता देते हैं कि सामने पल्ले से हमें पौन इंची हटाकर एक मार्क इधर लगाएंगे। यहाँ से इंची टेप से नाप लेते हैं पौन इंची। और ये जो हमारी सेप पट्टी है, सेप पट्टी से हम इसे सीधा करेंगे।
और इधर हम इसके मार्क लगा देंगे। नीचे में हम एक इंची का मार्क देंगे, घुटने में हम डेढ़ इंची का मार्क लगाएंगे और यहाँ पर हम आसन की जहाँ पर हमारी गोलाई है यहाँ पर हम ढाई से पौने तीन इंची का मार्क लगा दें। और ये जो हमारा सामने का पल्ला है, इस सामने पल्ले से हम एक, एक से सवा इंची ऊपर में मार्क लगाएंगे। यहाँ से हम सवा इंची ऊपर में मार्क लगा देते हैं। अब इस मार्क को हम यहाँ से मिलाएंगे इस तरीके से। अब हम सेप पट्टी को लेंगे, इधर भी हम इस, इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिलाएंगे। अब इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिलाएंगे। तो यहाँ पर क्रॉस हल्का सा दे दें। ये जो हमारे सामने पल्ले में मार्क है आसन का, तो इसे हम स्केल को यहाँ पर इस तरीके से बैठाएंगे और हाफ इंची से पौन इंची हम इसे डाउन करेंगे बैक पल्ले की तरफ और यहाँ पर हम मार्क लगाएंगे। अब हम सामने पल्ले को यहाँ से हटाएंगे आधा। अब हम आपको बता देते हैं कि हिप हमारी है छत्तीस इंची, तो छत्तीस इंची का हम यहाँ पर चौथाई लेंगे इस मार्क के पास में और एक इंची हम यहाँ पर लूज देंगे, तो ये हमारी हो जाएगी दस इंची। तो दस इंच हम यहाँ पर मार्क लगाएंगे। अब हम ऊपर में कमर का मार्क लगाएंगे, तो कमर हमारी है इकतीस इंची, तो इकतीस इंची का हम यहाँ पर चौथाई लेंगे जो कि हमारा पौने आठ इंची होगा। तो पौने आठ इंची में यहाँ पर मार्क लगाएंगे। इसी मार्क से हम पौने इंची एक मार्क और लगाएंगे। तो ये मार्क हम लगा रहे हैं इधर हमारी जो मार्जिन दबेगी उसके लिए। अब हम एक इंची टक्स के लिए मार्क लगाएंगे। अब इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिलाएंगे, सीधा हम मार्क खींचते हैं और यहाँ से हम इसकी गोलाई बनाएंगे। तो ये हमारा आसन की गोलाई का मार्क लग गया है। अब हम पीछे के पॉकेट का भी मार्क लगा देते हैं। तो ऊपर से हम सवा तीन इंची में मार्क लगाना है और इस मार्क से हम पौने दो इंची में मार्क लगाएंगे। तो ये हमारा हो गया। और पॉकेट की जो साइज़ हम देंगे पौने पाँच इंची। यहाँ से हमने सवा तीन दिया है तो यहाँ से हम साढ़े तीन इंची में मार्क लगाएंगे। दो पॉइंट हमारे इधर झुकाव रहता है। अब इसे हम सीधा करेंगे और ये दोनों का मिडिल का मार्क लगाएंगे। तो इस तरीके से इंची टेप को पौने पाँच है तो ढाई इंची से एक पॉइंट कम होगा, तो यहाँ पर मार्क लगाएंगे। तो ये हमारा टक्स का मार्क हो गया। तो हाफ इंची हमारी इधर टक्स जाएगी और हाफ इंची हमारी इधर टक्स जाएगी।
इकतीस इंची हमारी कमर है। तो ये दोस्तों, ये हमारा पैंट का मार्क लग गया है। अब हमें ये देखना है कि पैंट हमारी बिल्कुल सही कटी है कि नहीं कटी है। अब सबसे इम्पोर्टेंट इसमें होती है हिप, हमने सही से एकदम काट दी है। अब हम आसन का और थाई का नाप नापेंगे। तो पहले हम थाई का नाप नापेंगे कि हमारा थाई परफेक्ट आ रही है कि नहीं। हाफ इंच हम सामने पल्ले को लेंगे तो हाफ इंच हम इधर मार्जिन दबेगी और हाफ इंच हमारी इधर मार्जिन दबेगी। तो इसे हम नापेंगे तो ये हमारी हो रही है साढ़े नौ इंची। इसी तरीके से हमारी हाफ इंची पीछे पल्ले में भी दबेगी और हाफ इंची हमारी इधर भी दबेगी। तो साढ़े नौ इंची को हम इसी मार्क के पास में रखेंगे तो इस तरीके से, और यहाँ पर नापेंगे तो ये देखें दोस्तों, ये हमारी इक्कीस इंची थाई एकदम तैयार हो गई है। और एक दो पॉइंट हमने बड़ी रखी है क्योंकि ये धोने के बाद में कभी-कभी ये हल्की सी खींच लेती है। तो ये हमारी थाई एकदम परफेक्ट इक्कीस इंची तैयार हो जाएगी। अब हम बता देते हैं आसन के बारे में। तो हमारा बेल्ट रहता है डेढ़ इंची का, तो डेढ़ इंची हम ये जो हमारी सामने पल्ले की गोलाई है तो यहाँ पर हम इंची टेप को एक इंची छोड़ कर नापेंगे, क्योंकि हाफ इंची हमारी यहाँ पर मार्जिन दब जाएगी इस जगह में। तो हम आपको दिखा देते हैं, इस जगह में हमारी हाफ इंची मार्जिन दब जाएगी। तो एक इंची हम इंची टेप को इस तरीके से छोड़कर नापेंगे आसन को। तो इस तरीके से हम गोलाई में नापेंगे तो ये हमारा हो जाएगा। ऊपर में भी हमारा हाफ इंची मार्जिन दबेगी, तो ये हमारा हो रहा है साढ़े नौ इंची। अब इस तरह भी हम हाफ इंची छोड़कर नापेंगे, गोलाई को पीछे पल्ले में हटा देते हैं इस पल्ले को। अब इस तरीके से हम नापेंगे तो ये हमारा हो रहा है बाईस इंची। तो ये हमारी हाफ इंच यहाँ मार्जिन दब जाएगी, तो साढ़े इक्कीस इंच और प्लस डेढ़ इंची, तो ये तेईस इंची हमारा आसन भी तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से हमने पैंट की कटिंग कर ली है और अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो इसी मार्क से हम इसकी कटिंग करेंगे और यहाँ से हम सवा दो इंची में मार्क लगाएंगे पीछे पल्ले का, और इस तरीके से हम नीचे में लाकर इसे पौन इंची मिला देंगे। और इधर हम सवा इंची की मार्जिन रखेंगे और नीचे में लाकर हम इसे हाफ इंची कर देंगे। तो देखिए दोस्तों, ये हमारे पैंट की कटिंग हमने इस तरीके से कर ली है और ये कटिंग आपको कैसी लगी ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.